Hello traders and welcome to the studio members. Bharat heavy electric BHEL को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर हमने एक बाई साइड की पोजीशन मॉर्निंग में क्रिएट की थी, तो स्टॉप लॉस और एंट्री वगैरह यहाँ पर पोजीशन या पोजीशन पोजीशन बुक ओपन करते हैं। 8014 करीब अस्सी रुपये पंद्रह पैसे पर हमने ऑर्डर लगाया था। एक पैसे का कुछ बफर मिला है, पाँच हज़ार तीन सौ छः रुपये के आसपास का कुछ का प्रॉफिट चल रहा है। एंड पोजीशन ऑर्डर बुक में चलते हैं। ऑर्डर बुक में देखिए एट थाउजेंड क्वान्टिटी के साथ कुल हम इसको ट्रेड कर रहे हैं। 8015 पर ऑर्डर लगा था और 8013 यहाँ पर देखिए एक पैसे का कुछ 79.75 यहाँ का अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है। सो ऑर्डर बुक में एग्जीक्यूटेड प्राइस यहाँ पर अस्सी रुपये तेरह पैसे दिखा रहा है एंड पोजीशन बुक में अस्सी रुपये चौदह पैसे का दिखा रहा है। ये हमें लग रहा है मार्केट क्लोज होने के बाद में थोड़ा बहुत सेटल होगा, फिलहाल ये सब अपना काम नहीं है। सो पाँच हज़ार चार हज़ार नौ सौ छः रुपये के आसपास का कुछ का अपना प्रॉफिट चल रहा है, पाँच हज़ार। ओके, इसको चलने देते हैं। अब बी एच एल को एक इस पर देखिए कुछ कुछ सिम्टम आपको दिखाते हैं ना। इस सिम्टम को थोड़ा सा अपने जिस भी चार्ट को आप ट्रेड करते हो उसके ऊपर थोड़ा सा देखने की कोशिश करना आप, होता क्या है। बहुत ज़्यादा डिटेल्ड में नहीं जाएंगे, जस्ट एक रेजिस्टेंस को प्राइस ने ब्रेक किया। अब ये रेजिस्टेंस है या नहीं पता नहीं, ये रेजिस्टेंस है भी या नहीं, लेकिन इसको प्राइस ने ब्रेक किया। ब्रेक करने के बाद में डाउन साइड की तरफ मार्केट आई और इस जगह पर प्राइस हमारा रिएक्ट करने लगा, मतलब बार बार इसके अंदर सपोर्ट उठने लगा। अब अगर प्राइस यहाँ से वीक है तो क्या करेगा ना, ये लो को ब्रेक करके नीचे निकल जाएगा, क्योंकि हमने देखा है प्राइस अगर वीक होगा तो वो सपोर्ट ब्रेक, सपोर्ट फॉर्म करने के बाद में उन सपोर्ट्स को ब्रेक कर देगा, और अगर स्ट्रांग है तो फिर वो सपोर्ट पर सपोर्ट लेगा, खूब सारे ऑर्डर्स यहाँ पर लगेंगे और फिर से प्राइस आपका कुछ यही मूवमेंट्स आपको दिखेंगे। दूसरी चीज़, अभी जो हमने पहले आपको बताया कि ये रेजिस्टेंस है या नहीं ये नहीं पता हमको, आगे चल करके यहाँ पर ये रेजिस्टेंस कंफर्म हो गया, लेकिन जब यहाँ पर आप देखोगे कि जिस लेवल को प्राइस ब्रेक करके नीचे की तरफ गया है ना, अब अप साइड की तरफ गया है, एक्चुअली यहाँ पर भी हमारा एक रेजिस्टेंस पॉइंट था। इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद में मार्केट ने सपोर्ट लिया। अब इसको देखते कैसे हैं, आप जब डे टाइम फ्रेम पर चलोगे, डे टाइम फ्रेम पर हम लोग आते हैं और यहाँ पर हम लोगों को मिलता है एक स्विंग। ये ब्लैक वाली आप कैंडल देख रहे हो, जो, जो बात हम बोलते हैं कि स्टॉक को या किसी भी डेरिवेटिव सेगमेंट को भी अगर आप ट्रेड करो तो कहीं से भी उठा करके ट्रेड नहीं कर दें। बाइंग करनी है तो ग्रीन कैंडल को देख करके अचानक से बाई करने का मन हो गया, या रेड कैंडल को देख लिया तो शॉर्ट करने का मन हो गया। एक पर्टिकुलर प्लेस हो आपका, पर्टिकुलर एक पॉइंट हो जहां से प्राइस का स्विंग देखो, एक रेजिस्टेंस एरिया डिफाइंड को। हमने यहाँ पर इसको ट्रेड नहीं कर दिया, हमने यहाँ पर इसको ट्रेड नहीं किया, एक पर्टिकुलर स्विंग पर आने का हमें वेट किया बी एच ई एल को, हम देख रहे हैं इसको, ये एक पॉइंट पर आया। अब बी एच ई एल के अंदर देखिए वॉल्यूम्स के क्या एक्शन हुए हैं कि जैसे प्राइस इस जगह पर आया, सो इसके अंदर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होने से पहले यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं और काफ़ी हैवी क्वांटिटी में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। जैसे ही प्राइस ने हमारे इस पुराने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और अगेन देखिए मार्केट डाउन साइड की तरफ आई है, सपोर्ट पर आते हुए इसने वॉल्यूम्स इंक्रीज कर दी।
कल जो वीडियो हमने अपलोड किया था जिसमें हमने सिस्टम आपको बताया था ट्रेड करने के लिए, उसमें एक लाइन का हमने यूज़ किया था कि आपके प्री डिफाइंड एरिया के पास में प्राइस जब आए और उसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाए तो ये एक तरह का सिग्निफिकेशन मार्केट हमें शो करने की कोशिश करती है। सो, इसी चीज़ के कंफर्मेशन हमें कल की मार्केट में मिल गए कि हमारे पास ये सपोर्ट्स थे, यहाँ पर मार्केट आई है और हमारे लेवल को टच करते हुए यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गए, मतलब कि ये सपोर्ट पर सपोर्ट के कंफर्मेशन के निशान होते हैं, ये हमें पहचानना आना चाहिए। इसके अलावा और भी मेथड्स हैं जिसके अकॉर्डिंग हम अपने सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस को कंफर्म करते हैं, स्टॉप लॉसेस को कंफर्म करते हैं, जिससे कि ट्रेड्स की जो प्रोबेबिलिटीज़ होती हैं, विनिंग रेशियो हमारा इंक्रीज होता है। पहली चीज़। तो यहाँ पर हमने क्या देख लिया कि हमारा एक वो हायर टाइम फ्रेम का एरिया जहाँ पर प्राइस रिएक्ट लेवल्स को ब्रेक करने के लिए इसको वॉल्यूम्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। लेवल के ऊपर जब प्राइस मूव कर रहा है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहे हैं, ये एक तरह का सिग्निफिकेशन। अब आते हैं कैंडल टू कैंडल रीडिंग पर। रीडिंग को किस तरह से देखते हैं, बहुत छोटी सी चीज़ है क्योंकि ज़्यादातर काम हम लोगों ने कर लिया है कि एक एरिया को देखने के बाद में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमने देख लिए। अब देखिए प्राइस जब यहाँ पर आ रहा है तो गिरते टाइम इसके अंदर की मूवमेंट्स क्या हो रही हैं। हम लोग ट्रेड बेशक आज के दिन कर रहे हैं, लेकिन क्या इसके पहले के मूवमेंट्स को हम लोग रीड कर सकते हैं? अगर हम रीड कर रहे हैं तो प्राइस का एक जो मूवमेंट है ये हमें पता चल जाता है, किस तरह का मूवमेंट ये दिखा रहा है, किस तरह का मूवमेंट दिखा सकता है। हालांकि बहुत हेल्प इससे हम लोगों को मिल जाती है इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। अब प्राइस ने एक देखिए लो लगाया, एक हाई लग गया, अगेन लो, फिर से देखिए हाई लगा, लो और ब्रेकआउट हुआ क्या यहाँ पर, एक रेजिस्टेंस इसको ब्रेक किया मार्केट ने इस जगह पर, यहाँ पर वॉल्यूम्स के साथ में एक रेजिस्टेंस मेरा ब्रेक होता है और फिर से देखिए सेकंड रेजिस्टेंस, इसको भी मार्केट ने ब्रेक कर दिया। हुआ क्या यहाँ पर, फर्स्ट रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद में मार्केट ने थोड़ा सा हर्डल लिया, यहाँ पर एक दो और फिर से ये अपसाइड की तरफ चली गई। लास्ट रेजिस्टेंस इसका लास्ट नहीं बोलना चाहिए, ये ब्रेक करने से पहले आपके लेवल्स को ब्रेक करने के बाद में ये हमारा सबसे लास्ट रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पर मार्केट ब्रेकआउट करी, वापस से देखिए रिट्रेस करनी है तो यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। सिंपल सी एनालिसिस है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, प्राइस नीचे की दिशा में गिर रहा है, रेड वॉल्यूम्स है। अब आज के दिन हमें क्या देखना है कि प्राइस अपना एक सपोर्ट एरिया पर है, अगर हमें इसके अंदर बाइंग्स की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो क्या हम इसे ट्रेड कर सकते हैं या नहीं, नहीं ट्रेड कर सकते हैं। पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर भी हमने सेम लेवल ड्रॉ करके शेयर किया, हमने कहा इसको वॉच कीजिए। पब्लिक TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आपको सेम लेवल सेम स्टॉक दिख जाएगा। सो ये अपनी ओवरऑल एनालिसिस है आज की। अब देखिए ट्रेड हमने कितने पर यहाँ पर किया है, 8015, यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। ये हमारा एंट्री का पॉइंट है। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया है, जस्ट ये वाली जो ब्लैक कैंडल है हमारी दस बजकर पंद्रह मिनट के बाद ही स्टॉप लॉस लगाया। हाँ, इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे जस्ट हमने थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगा रखा है अपना। अब एंट्री हमने यहाँ पर क्यों ली, प्राइस ने एक बड़ी सी कैंडल फॉर्म कर दी लो। अब ये जो स्विंग बना ना, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्विंग था। प्राइस यहाँ से सीधे ऊपर चले गया, वापस से देखिए नीचे की दिशा में आया। और जैसे ही हमारा पास्ट प्रीवियस लो इसने ब्रेक करने की कोशिश की, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई, मतलब इसने एक सपोर्ट लिया। हमने क्या किया, इस वाले सपोर्ट के नीचे ही, सेम सपोर्ट के नीचे हमने अपना स्टॉप लॉस रख दिया।
स्टॉप लॉस के बाद में जो एंट्री थी हमारी जस्ट इस ग्रीन वाली कैंडल के लो पर अपनी एंट्री हो गई एंड अभी हमारा स्टॉक ट्रेड हो रहा है, चल रहा है। एक्सपेक्ट हम ये कर रहे हैं कि प्राइस के अंदर की जो मूवमेंट है, आज हमें 915 की कैंडल के बाहर अगर स्टॉक मिल गया ना जाता हुआ तो एक अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा। हालांकि 915 के हाई तक भी पहुंचता है तो एक अच्छा खासा हमें प्रॉफिट दिखेगा, लेकिन अगर 915 के हाई तक गया तो ये 915 के ऊपर तक जाएगा, जो जिस तरह की मूवमेंट ये कर रहा है ना। और हो सकता है कि एक या दो कैंडल में, क्योंकि ऐसे छोटी छोटी कैंडल फॉर्म करता रहे और एक या दो कैंडल में स्पीड से ऊपर की तरफ निकल जाए अगर इसको ऊपर जाना है। ओवरऑल ये अपनी एनालिसिस है आज की। एंड अभी का क्या है, 5700 के अराउंड का प्रॉफिट अपना चल रहा है, five thousand seven hundred six three hundred. So trade हमारा रनिंग है। सो आई होप कि जो भी एनालिसिस अभी हमने की आपको समझ में आएंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो थैंक्स। कोई मूवमेंट होती है इसके अंदर या हम कोई एक्शन लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। शुरुआत में 3 से ज़्यादा साल हमारे सिर्फ वेस्ट हुए थे। ना तो हमारे पास कोई ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट था, ना ही हमारे पास हमारी एंट्री की कोई टेक्निक थी, ना ही हमारे पास स्टॉप लॉस लगाने का कोई मेथड था, किस तरह से हम लोग ट्रेंड आइडेंटिफाई करें इसका कुछ तरीका था, कुछ नहीं था। बस चार्ट्स को ओपन कर लेना। शुरुआत में देखिए क्या हुआ था, ये हमें लग रहा है सबके साथ होता है कि ट्रेड करने गए, मालूम ही नहीं कि करना क्या है, बस एक अंदर से फील होता था कि चलो बाई कर लेते, ग्रीन कैंडल बन रही है और निकल जाएंगे। तो ग्रीन कैंडल पे बाई, रेड कैंडल पे सेल। शुरुआत में तो ये हुआ। इसके बाद में फिर सीखने गए, तरह तरह से कोशिश की सीखने की। अब सीखने के बाद में किसी इस, ये थोड़ा सा गौर से सुनिएगा, ये इन जनरल हम बात करें हमारे हिसाब से ये सभी के साथ होता है, ये फेज़ है ट्रेडर का, ये फेज़ होता है। अब जब हम सीख रहे हैं तो सीखने पर क्या है कि हम बिलीव नहीं कर पाए, या जितनी प्रैक्टिस सामने वाला करने को बोल रहा है उतनी प्रैक्टिस हम नहीं कर पाए। हमें खुद भी मालूम है कि एक सिस्टम को काफ़ी समय तक टेस्ट करना होता है, प्रैक्टिस करनी होती है, उसके बाद ही हम इसमें कुछ एक, एक, एक आउटपुट इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन उतने समय तक प्रैक्टिस नहीं कर पाए। इसके बाद में एक चीज़ सीखी, दूसरी चीज़ सीखी, उसके ऊपर भी रुक नहीं पाए, तीसरी सीखी, उसके ऊपर भी रुक नहीं पाए, चौथी चीज़ सीखी, इसके ऊपर भी रुक नहीं पाए। शुरुआत में मैक्सिमम लोगों का टाइम सिर्फ इसी वजह से वेस्ट होता है। कोई एक अगर रुक भी गया है तो उसके बाद फिर क्या होता है ना, फिर वो अपना एक सेगमेंट नहीं चूज़ कर, कर पाता है। ज़रूरी नहीं है कि आप इक्विटी में या आप एम सी एक्स में या फिर फ्यूचर एंड ऑप्शंस में या आप कैश मार्केट में कोई एक सेगमेंट चूज़ नहीं कर रहे, आप सभी में ट्रेड करने की कोशिश कर रहे हो। आपको ये लगता है शुरुआत के फेजेस में हमें ये लगा कि सभी को ट्रेड कर लेते हैं ना, जो हमारा जिस भी हम अपने सिस्टम के थ्रू काम करना चाहते हैं वो तो बना हुआ है ना, सभी में काम करते हैं, चलो काम क्यों नहीं कर सकते, कर तो सकते हैं ना, सभी में ट्रेड कर। ये अकल नहीं होती शुरुआत में कि एक सेगमेंट फिक्स करना इज़, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जब हम लोग अपने सेगमेंट को फिक्स करें। अब सेगमेंट में अगर हमें फिक्स करना होता है तो ये देखना होगा कि फिर शुरुआत में कौन सा सेगमेंट हम लोग चूज़ करें। फिर यहाँ पर आकर के प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। नहीं ब-, मालूम है कि सेगमेंट कौन सा चूज़ करना है तो फिर हम लोग वहाँ पर जाते हैं लाइक ऑप्शंस। ऑप्शंस में आ जाओ, फ्यूचर्स में आ जाओ, फॉरेक्स में काम करो, करेंसी में काम करने लग जाते हैं। इन्हें एक सीढ़ी नहीं मालूम होती है कि जनरली सबसे पहले किस सेगमेंट के ऊपर हमें प्रैक्टिस करनी चाहिए। ये एक, ये एक नियम है, ये रूल होता है। आप सबसे पहले कोशिश करो स्टॉक मार्केट में आए होना ट्रेड करने के लिए इक्विटी ट्रेडिंग से ही शुरुआत की जाती है, क्योंकि सबसे अच्छा जो स्कूल होता है ना सिखाने का, हमें इक्विटी ट्रेडिंग से ही प्राइस एक्शन सीखना होता है। वहीं से आप सीख पाओगे सही से, वही आपको रिस्क मैनेजमेंट सिखा सकती है, वही आपको मनी मैनेजमेंट सिखा सकती है। लेकिन आजकल इन सब चीज़ों के ऊपर कोई किसी का बिलीव ही नहीं है, ध्यान ही नहीं देता। बिलीव तो छोड़ दीजिए, उसके ऊपर ध्यान ही नहीं है किसी का। कोई भी आपसे ये नहीं कहेगा कि शुरुआत यहाँ से करो, नहीं। आप उनके लिंक के थ्रू एक अकाउंट ओपन करा लो, आप उनके लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कराने के बाद में अब उसमें बड़े बड़े ऑर्डर्स मारो, जिससे कि उनके पास एक ब्रोकरेज पहुंचे। ब्रोकर भी इसी चीज़ को प्रमोट करता है, जो सामने वाला आपका ट्रेनर है जो आपको पढ़ा रहा है वो भी इसी चीज़ को प्रमोट करेगा। अरे आप प्रॉफिट कर रहे हो, लॉस कर रहे हो, किसी से कोई मतलब ही नहीं है, लिटरली किसी से कोई मतलब नहीं है। कोशिश करो सबसे पहले इक्विटी में मास्टर हो जाओ, इसके बाद में जब आगे की तरफ हम लोग बढ़ें तो फिर स्टॉक्स के फ्यूचर में काम करो, जो हाईली लिक्विड स्टॉक्स होते हैं ना, सिर्फ उसमें उनके फ्यूचर्स में काम करो। अब डेरिवेटिव्स में बढ़ जाओ, अगर आपको चाहिए तो फिर डेरिवेटिव्स में जाओ। और डेरिवेटिव्स में भी सीधे ऑप्शंस में नहीं कूदा जाता है, डेरिवेटिव्स में भी हम लोग फ्यूचर करते हैं, फ्यूचर के बाद में फिर ऑप्शन आता है। इतनी सी चीज़ करने के बाद में अब एक एक स्टेप आगे की तरफ बढ़ा, बढ़ा जाता है। फिर इंडिया के जितने भी सेगमेंट्स हैं, एम सी एक्स में आप, आप आ जाओ। इसके बाद में फिर हम लोग वर्ल्ड वाइड लेवल पर चले जाते हैं, जिसको कि सभी लोग ट्रेड करें, फिर वहाँ पर जा कर के हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। आगे बढ़ना है, देखिए ये स्टेप होता है आगे बढ़ने का। शुरुआत में तीन साल सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से वेस्ट हुए थे हमारे, लिटरली वेस्ट हुए थे। लेकिन क्योंकि सीखने का जो जुनून था ना, उस वजह से एक, हालांकि भटकाव बहुत हुआ, लेकिन एक सही दिशा में फिर धीरे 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 करके आ गए, एक सही दिशा में आ गए। और बड़े लॉस से हम आज तक बचे रहे कि हमें बड़ा लॉस नहीं हुआ है। कुछ किसी का हाथ था हमारे सर पर जिनसे हम सीख रहे थे, उन्होंने कुछ एक चीज़ें हमें ऐसी बताई थी जिस वजह से हम बड़ा लॉस नहीं करें। आज तक हमने लॉस नहीं किया। हालांकि बड़ा लॉस नहीं किया इसका मतलब ये नहीं कि फिर हमने लॉस नहीं किया है, लेकिन कभी भी इतना बड़ा हमने लॉस नहीं किया कि बाद में फिर हम अपना सर पकड़ करके बैठे हुए हैं। और ये चीज़ें हम सिर्फ इसीलिए एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि इससे सीख पाओ, समझ पाओ। ये ज़रूरी नहीं है कि फिर जो मिस्टेक आप कर रहे हो वो किसी और ने नहीं की, या जो मिस्टेक आप कर रहे हो वो बहुत बड़ी मिस्टेक है। नहीं, आप जो मिस्टेक कर रहे हो उसको फिर कंटिन्यू करते रहना, करते रहना, करते रहना, करते रहना, ये बुरी बात है। जो कर रहे हो ठीक है, अच्छा है, सही है या गलत है, इस चीज़ को समझो। सही नहीं है छोड़ दो ना, छोड़ो इसको, आगे बढ़ो। अभी देखिए ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कुछ का प्रॉफिट अपना चल रहा है और प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है। हमने क्या बोला था कि नाइन फिफ्टीन के अगर यहाँ तक प्राइस गया ना तो इसके ऊपर भी निकलेगा, ये ऊपर भी जाएगा। तो देखिए अभी कहाँ है मूवमेंट। एक बार प्राइस ने अपसाइड की तरफ क्लोजिंग की और क्लोज कर देने के बाद में कितना बड़ा मूवमेंट इसके अंदर आया। हमने कहा था ना कि हो सकता है एक या दो ही कैंडल में बड़ा मूव हो जाए, इसी पर हमें जो टारगेट्स हैं वो मिल जाएंगे। तो प्रॉफिट्स तो चल रहे हैं, ठीक है। अब कॉन्सेप्ट्स, जो एक एक कॉन्सेप्ट हम आपको बताते हैं ना, आगे चल करके बहुत सारे ट्रेड्स हमने विन किए, जो हमारा विनिंग रेशियो है ये इंक्रीज़ हुआ सिर्फ इसी वजह से, ताकि हम, हम उसके ऊपर एक कॉन्सेप्ट के थ्रू, एक कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने के बाद में वहाँ से फिर हमने ट्रेड करना अपने एग्जीक्यूट किया। फिर थोड़े दिन के बाद अपने ट्रेड्स के अंदर विनिंग रेशियो हमारा इंक्रीज़ हुआ, बढ़ा। इसका रीज़न क्या था? एक कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करते हुए ही कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, कॉन्सेप्ट। अब जैसे यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, इन जनरल आप देखोगे कि कोई भी ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं ना, तो वो यूँ ही कहीं से भी नहीं हो रहा है। हम अगर ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो फिर या तो प्रॉपर वो एक स्विंग के पास में है। ये ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट है। देखो इसको अप्लाई करो, कोई भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करो ना, इस चीज़ को अप्लाई करो, हाई लो हाई लो, इस तरह से कुछ रेजिस्टेंस होते हैं मार्केट में। अब ये एक स्विंग एरिया बन गया हमारा, ये एक हमारा, ये एक स्विंग पॉइंट है। अब यहाँ पर अगर मार्केट पहुँची है, अब हमें ये देखना है कि अगर इसके नीचे मार्केट जा रही है, वापस से यहाँ पर आया ना, यहाँ पर वापस से जब मार्केट आई है तब हम यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करें। फिर से प्राइस जब अपसाइड की तरफ जा रहा है तो यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। अभी देख रहे हैं ना, बाइंग और सेलिंग ज़रूरी नहीं है, आप बाइंग करो सेलिंग करो, आप किस जगह पर डिसीजन ले रहे हो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर, यहाँ पर ये ट्रेडिंग की टेक्निक है, तो कितनी सारी टेक्निक्स हमने आपको बता रखी हैं ट्रेड करने की। अब बी एच ई एल है, आप अभी कोई और स्टॉक चलिए हम लोग एक बी एच ई एल को छोड़ देते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर आ जाइए, बना दोगे पैसा, लेकिन बस एक सिस्टम हो आपके पास। सिंपल वे में हमने इतने, इतने दिन तक हमने काम किया इस टेक्निक के ऊपर। जैसे आपकी ये एक कोई कैंडल बन रही है, एक बड़ी सी कैंडल है और इसके बाद में एक छोटी सी कैंडल बन रही है, वन वॉल्यूम इंक्रीज हो। आप देख लो इस सिस्टम की, ये जो पूरा स्ट्रक्चर बना ना, इसका पावर आप देख लो। किसी भी स्टॉक के अंदर अगर इस तरह का, अ, प्राइस एक्शन आपको दिख रहा है तो अगले दिन, अगले दिन भी और प्राइस जब जब आपकी रेंज के बाहर निकलेगा तब तब यहाँ पर आपको प्राइसेस के मूवमेंट्स दिखाई देंगे। जब भी प्राइस अपनी इस रेंज को ब्रेक करेगा अप या फिर डाउन साइड में, ऊपर की तरफ अगर मार्केट टूटती है तो ऊपर की साइड में निकल जाएगा, डाउन साइड की तरफ अगर मार्केट टूटेगी तो डाउन साइड की तरफ निकल जाएगी। ये टेक्निक्स होती हैं, इसका यूज़ करो आप। अब ये स्विंग पॉइंट्स हैं, ऐसा ही नहीं है कि कहीं पर भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें, हम इस कैंडल के हाई पर या इस कैंडल के लो पर ट्रेड एग्जीक्यूट करें, नहीं। अगर हमें एग्जीक्यूशन करना है तो ये जो बड़ी वाली कैंडल है इसके हाई के या फिर लो के पास में, ये टेक्निक्स होती हैं। ये जो स्विंग पॉइंट्स आपके बनते हैं ना ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले, ये हमें रीड करना होता है। जैसे बी एच ई एल को आप देखो, इसके अंदर हमने रीडिंग की, इसके अंदर रीडिंग की, तो प्राइस का जो लेटेस्ट स्विंग है यहाँ पर जब मार्केट पहुंची, अपनी मूवमेंट दिखा देने के बाद में फिर वापस आई ना, तब हमने यहाँ पर ट्रेड अपने एग्जीक्यूट किया और वो ऊपर की दिशा में अभी का कितना चल रहा है, बारह हज़ार नौ सौ के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। अब एक और दूसरा सिस्टम हम आपको बताएं, देखिए वन ऑलरेडी हम बता चुके हैं ये सब कुछ, वन टू थ्री, ये क्या है? Falling rose pattern, decreasing lows. अब यहाँ पर ये वॉल्यूम का स्ट्रक्चर है, देखिए ये वाला, और यहाँ पर कहीं पर भी नहीं बना हुआ है, ये बना है। अब अगर कुछ नहीं करके चलिए बी एच ई एल ये है ना, बी एच ई एल में देखिएगा इस स्ट्रक्चर को हम मार्क कर, अभी तक हमने नहीं देखा, लेकिन इस स्ट्रक्चर को मार्क करने के बाद में आप देखिए कि क्या लेवल्स आपके निकलते हैं यहाँ पर, क्या वो आपका लो बन जाता है कि नहीं। देखिए लो और हाई, जो लोएस्ट लो होगा और जो हाईएस्ट हाई होगा वो हम मार्क करेंगे, और कुछ नहीं। किसी भी स्टॉक को आप देख लो, इसके अकॉर्डिंग मार्क करो आप। आप देखोगे प्राइस वहीं से सपोर्ट ले रहा है। पास्ट में भी देखिए मार्केट ने उसी जगह पर रेजिस्टेंस लिया, और यहाँ पर क्या हुआ है, जैसे प्राइस ने हमारे स्विंग को ब्रेक किया, मार्केट देखिए वहाँ से चली कहाँ गई है। ये टेक्निक्स होती हैं ट्रेड करने की। ये जो दो टेक्निक्स हम आपको बता रहे हैं ना, इन दोनों टेक्निक्स को यूज़ करने के बाद में बहुत ज़्यादा हद तक ट्रेडिंग्स सही हो गई थी हमारी, लिटरली ट्रेडिंग हमारी सही हो गई थी। हालांकि इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ट्रेड्स में हमें अप्लाई करनी होती हैं एक ही टाइम पर, कई सारी चीज़ें, लाइक हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है, स्टॉक सिलेक्शन करना है, एंट्री देखना है, स्टॉप लॉस देखना है, टारगेट देखना है, स्टॉप लॉस के कंफर्मेशन चाहिए, एंट्रीज के कंफर्मेशन चाहिए, इसके बाद में ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के कंफर्मेशन हमको चाहिए। एक एक चीज़ को यूज़ करने के बाद में हम उसके ऊपर साइकोलॉजी भी रखते हैं, हम अपना रिस्क मैनेजमेंट भी रखते हैं, हम अपना मनी मैनेजमेंट भी रखते हैं। एक ट्रेड के अंदर अगर हमने एंट्री ले ली है तो एंट्री लेने से पहले हम देख लेते हैं कि क्या कोई हर्डल तो हमारे पास नहीं है। एंट्री लेने के बाद में अब कंटिन्यू बने रहना होता है कि प्राइस हमारा कहाँ पर होल्ड कर सकता है या कहाँ से प्राइस को हर्डल्स मिल सकते हैं, ये सब देखने होते हैं। वॉल्यूम्स कहाँ पर ज़्यादा होने की, ऐसा तो नहीं कि हमारे रेजिस्टेंस पर ज़्यादा वॉल्यूम्स आ गई और वॉल्यूम वहाँ से नीचे हो रही, कम हो रही, सपोर्ट्स पर होते चले जा रहे हैं। ये इतनी सारी चीज़ें सब एक, एक सही ट्रेड जब आप एग्जीक्यूट करने जाओगे ना, एनालिस्ट होता है वो क्या, क्या एनालाइज करता है, वो यही सब कुछ तो एनालाइज करता है ना। और ये कुछ हार्ड है क्या? ईजी चीज़ें हैं, जब तक नहीं समझ में आती हैं तब तक हार्ड रहता है। एक बार समझ में आ जाने के बाद में सब, सब आसान हो जाता है। ये सब ईजी है, ये जितना हमने बोला है ना, ये जितना भी कुछ हमने बोला है सब ईजी है, आपको पता भी नहीं चलेगा और आप ये सारा काम करते चले जाओ। अब ये सब देख लीजिए, जैसे ये टेक्निक हमने बताई आपको, है ना। इसके अलावा आप और कोई स्टॉक उठा लो, अपोलो हॉस्पिटल है, डे टाइम फ्रेम देख लो आप, यहाँ पर आपको कुछ नहीं, सिर्फ आप एक डिक्रीजिंग लोज देख लो। यहाँ पर तो आज जा कर के बना है, चलिए इसको छोड़ दीजिए। हमें क्या देखना है, पास्ट का हो, यहाँ कहीं नहीं, दूसरा स्टॉक ले लीजिए, हमारा राजा बैटरी है, डिक्रीजिंग लोज चाहिए, वन टू, हम्म, यहाँ पर भी नहीं है। ये देखिए तीन कैंडल्स, एक दो तीन बनी है, आप मार्क कर लो, आपको एक आइडियल कंडीशन में एक हाई मिल जाएगा। ये लीजिए, स्विंग मिल गया, सपोर्ट मिल गया, और कैसे आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे ये देखिए।
क्या हो रहा है, हमने क्या मार्क कर लिया, सिर्फ हमने वॉल्यूम के स्ट्रक्चर ही तो मार्क किए। कहाँ से थे ये वाले, सिर्फ वॉल्यूम के स्ट्रक्चर मार्क किए, आपको एक स्विंग मिल गया। प्राइस को हमने नहीं देखा है। देखिए लेवल के ऊपर प्राइस नहीं निकल पा रहा था और आज निकलते ही प्राइस ने क्या मूवमेंट दिखाया। प्राइस को देखा ही नहीं हमने, सिर्फ वॉल्यूम को। आपको एक एक्सपेक्टेड रेजिस्टेंस पॉइंट मिल गया। हमने सिर्फ यहाँ पर थर्ड ऑफ फरवरी का हाई मार्क किया है। प्राइस ने देखिए वहाँ से कितनी बार मूवमेंट दिया है आपको। यहाँ से भी गिर गया, यहाँ से भी गिरा, यहाँ से भी गिरा। ये भी देखिए रेजिस्टेंस, और आज प्राइस आपका लेवल के ऊपर। अगर स्टॉक हमारे रडार में होता ना तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस था कि फिर हम इसको ट्रेड करते। जो दो टेक्निक्स हमने बताई कुछ न करके इन दो टेक्निक्स को मास्टर कर लो आप। प्राइस एक्शन में बहुत कुछ आप समझ जाओगे, बहुत कुछ आप सीख जाओगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, जो बातें हमने बताई हैं उसको ध्यान रखो। शुरुआत में प्रॉब्लम्स होती हैं लेकिन टेक्निक्स का यूज़ करो। एक बार अगर पहिया बन गया है, आप दोबारा से पहिया बनाने जाओगे तो वो भी गोल ही बनेगा, चौकोर नहीं बन जाएगा। और ये सारी बातें आपके साथ हम इसीलिए शेयर करें ताकि आपको मालूम हो कि वो मिस्टेक्स कोई बहुत बड़ी, बहुत ह्यूज मिस्टेक्स नहीं है। एक कॉमन ट्रेडर के साथ ये सारी मिस्टेक्स होती हैं, ठीक है, उसको एक्सेप्ट करना, आगे बढ़ना, तभी तो हम लोग आगे की तरफ बढ़ पाएंगे ना। तो जितनी जल्दी हो सके उसे समझो, अपने आप को स्थिर बनाओ, स्थिर रखने की कोशिश करो। सेगमेंट्स में अगर आप ऊपर नीचे कूद रहे हो ना कि ऑप्शन में भी चले, चले गए, फ्यूचर में भी चले गए, हम ये बार बार ऑप्शन फ्यूचर इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये डाइवर्ट करती हैं और 90% ट्रेडर्स को यही चीज़ें डाइवर्ट करती हैं। ये ऑप्शन तो बहुत डाइवर्ट करता है। वो बेचारा थोड़े दिन तो स्टॉक्स को सीखेगा, समझेगा, फ्यूचर्स में काम करेगा, फ्यूचर को छोड़ दो, स्टॉक्स में काम करेगा, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद देखेगा अरे यार हम तो एक हफ्ते से प्रॉफिटेबल हैं, चलो अब ऑप्शन करते हैं चल के। जैसे ऑप्शन में जाएगा बेचारा जितना एक हफ्ते में कमाता है उसे डबल मार्केट को दे करके चलाता है। तो ये ऑप्शन सेगमेंट तो बहुत ज़्यादा आपको डाइवर्ट करने की कोशिश करता है, उससे बचो। बच्चों का गेम नहीं है कोई, बहुत समझदारी के साथ काम करना होता है। इन सारी चीज़ों को देखो, समझो। ये जो दो टेक्निक्स हमने बताई इसके ऊपर फुल लेंथ वीडियो पड़े हुए हैं। Falling Rose के ऊपर तो अनगिनत वीडियोज़ हमने अपलोड किए हैं, ट्रेड कर करके, एग्जीक्यूट कर करके आप लोगों को दिखाया है। मालूम है यहाँ पर करीब चौदह या पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट अपना चल रहा था। सेवन फाइव है, अच्छा मूव आया है। यहाँ तक प्राइस आपका साइडवे साइडवे रहा है, नीचे की तरफ आया। बाकी के ऑर्डर्स देखिए, ये सपोर्ट लाइन थी, सपोर्ट पर जैसे ही प्राइस गया, ओके एग्जिट करते हैं ऑर्डर बुक। सबसे पहले अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर करेंगे कैंसिल। इसके बाद में आएंगे पोजीशन बुक में। पोजीशन बुक में ग्यारह हज़ार सात सौ का प्रॉफिट हो रहा है। अभी कितना था, बारह हज़ार कुछ रुपये का था। प्राइस क्या चल रहा है, eight one six five. Square of N S C ग्यारह हज़ार तीन सौ हो गया, लीजिए, कम ही होता जा रहा है, निकलते समय बड़ा कम हो जाता है। एक जगह पर रुका रहे तो नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं है, जो भी करना है आराम से। ये क्या हुआ, अच्छा हाँ कैंसिल किया था। अब जितने पर भी मिलेगा ना चुपचाप लेंगे, बाहर निकलेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें आपको हड़बड़ी नहीं करनी, क्योंकि हड़बड़ी में फिर हमने चीज़ें बिगड़ते हुए देखा है। ऑर्डर कहीं लगाना है, ऑर्डर कहीं पर लग रहा है, हम समझ रहे हैं कि एग्जिट हो चुका है लेकिन अभी तक एग्जिट नहीं हुआ है, फिर उसको रिफ्रेश कर रहे हैं बार बार। ये सब बहुत बार हम फंस चुके हैं इससे।
तो भले ही दो चार पाँच पैसे, बीस पैसे, पचास पैसे में महंगा ऑर्डर मिलेगा, नहीं निकलेंगे, लेकिन जो भी करेंगे ना बड़े इत्मीनान के साथ में। हमें मालूम है कि फिर सही ही निकलेंगे, अगर निकलेंगे ना तो फिर सही ही निकलेंगे। एट वन सिक्स फाइव पर ऑर्डर लगा हुआ, लीजिए निकल गई quantity. Okay, and order book में सारी क्वांटिटीज निकल गई। एट वन सिक्स एग्जीक्यूटेड प्राइस हमारा क्या है, एट वन सिक्स ज़ीरो, पोजीशन ग्यारह हज़ार सात सौ का प्रॉफिट है, ग्यारह हज़ार सात सौ, एट वन सिक्स ज़ीरो, परफेक्ट। जितने पर ऑर्डर लगाया था उतने पर ऑर्डर मिला है, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आज के ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। आई होप कि काफ़ी कुछ सीखा होगा और समझने की कोशिश की होगी अपने आज के वीडियो से। Okay, so thanks, good bye and we will meet again.